लागडाउन के चलते अनावाशक घुमने वालों के विरुद दर बेटमा पुलिस के द्वारा कार्यवाही की जा रही इसी के चलते बेटमा पुलिस ने दस पेटी अवेश शराब और तुफान काड़े के साथ दो आरोपियों को गिरपतार किया है देश में वर्तमान समय में कोरुणा महमारी के लिए किये गए लागडाउन को लंगन करने के विरुद पुलिस द्वारा की जा रही कार्यवाही में अवेश शराब माफिया पर कार्यवाही करने के वरिष्ट अदिकारियों के द्वारा निर्देश दिये गए मुख्बिर से सूजना प्राप्त हुई कि तीन वेक्ती एक तूफान गाड़ी में ग्राम बोरिया तरफ से ग्राम माचल बड़ी मात्रा में अवेद मात्रा अवेद शराब लेकर जा रहा है उसी के चलते बेटमा थाना पर भारी दिरेंदर पाल सिंग चोहान ने एक टीम गठित की और उसे रवानक कर माचल राजपूर अवेद पर गेरा बंदी कर आरोपियों को गिरिपतार किया है शराब की किमत लगभग 38,000 बताई जा रही है देवालपूर से यूसल चानना की रिपोर्ट आज जो है लॉगडाउन के दोरान पुलिस ब्यास्ता लगी हुईती तभी मुक्वेद से सुचना मिली कि कुछ लोग सराब का अवेद पर इवेद कर रहे हैं और राजपुरा तरफ राजपुरा तरफ एक गामा गाड़ी जिसका नंबर एमपी जीरो नाइन बेसी बीसी पिच्चतर जीरो पाँच है उसमें अवे सराब परिवेंद कर रहे हैं सुचना पर एसाई गौर आरक्षक ग्यानें सिंग भधुरिया और आरक्षक मुकेश को सुचना की तस्दीक एवं करवाई एदू भेजा गया था जिन्होंने राजपुरा फाटे के पास उक्त गाड़ी को रोका तो उसमें से राजकुमार नाम का व्यक्ति जो धार जिले का रहने वाला है कूटकर भाग गया दो लोगों को पकड़ा है जो एक धर्मेंद्र और कि अंद्र गारी मैं सर्च करने वर देशी मदिल्हा की मिली हैं जबतकर कारवाई की अभी पूस्ताच की जा रही है और कहां ले जार्य है में श्काटच की, हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें